Welcome to iQ Plus Academy. इस वीडियो में हम लोग इम्तियाज अहमद सर की जो ऑब्जेक्टिव वाली बुक है उसके प्रश्नों को देखेंगे। इसे हम Modern History से स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों। अगर आपने प्रश्न, जो भी हिस्ट्री के प्रश्न हैं या फिर Bihar special के जो प्रश्न हैं उसको एनालाइज किया होगा तो सबसे ज़्यादा देखा होगा कि जो ज्योग्राफी वाला पार्ट है उससे प्रश्न आ रहे हैं और जो Modern History वाला पार्ट है उससे प्रश्न आ रहे हैं। तो हमारे एग्ज़ाम में अभी बहुत ही कम दिन रह गए हैं, तो उस एग्ज़ाम को प्रायोरिटी देते हुए हम लोग सिर्फ इसी को देखेंगे पहले। दोस्तों हमारा पहला चैप्टर है, मतलब जिससे हम चैप्टर से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं वो है बिहार में यूरोपीय कंपनियों का आगमन। आज का पहला प्रश्न है, बिहार में डेन व्यापारियों ने कहाँ व्यापारिक कोठी खोला था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी पटना सिटी का जो नेपाली कोठी है उसी में डेन व्यापारियों ने अपना व्यापारिक कोठी खोला था। अगर आप इनके आगमन का क्रम याद रखना चाहते हैं तो नॉर्मल सा एक जो ट्रिक है उससे आप याद रख सकते हैं, P D B D F, यानी कि सबसे पहले पोर्चुगीज़ आए थे, फिर उसके बाद आया था डच, फिर ब्रिटिशर्स आए, फिर ये जो डेनिस या फिर डेन जो कहे जाते हैं वो आए, और तब जाके सबसे लास्ट में फ्रांसीसी आए थे। तो इस तरह से आप इसके आने के क्रम को याद रख सकते हैं इस नॉर्मल ट्रिक के साथ। चलिए अगला प्रश्न को हम देख लेते हैं। बिहार के पटना में माल गोदाम की स्थापना फ्रांसीसियों ने कब किया था? इसकी स्थापना सब फ्रांसीसियों ने सर्वप्रथम सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में किया था दोस्तों। नेक्स्ट है, बिहार से यूरोपीय कंपनियों को क्या व्यापारिक सामग्री प्राप्त करती थी? तो दोस्तों जो यूरोपीय कंपनी है वे बिहार से मेन रूप से अनाज, सोरा और वस्त्र को प्राप्त करती थी। जो ये सोरा है ना वो बिहार का जो भी आ, उत्तर वाला डिस्ट्रिक्ट्स है, जैसे कि सारण हो गया, पश्चिमी चंपारण हो गया, पूर्वी चंपारण हो गया या मुजफ्फरपुर हो गया, इसके अलावा भी और अगर देख ले तो दरभंगा वाला एरिया, तो इन सभी जगहों से ये सोया प्राप्त होता था और इसे यूरोपीय कंपनियां बिहार से प्राप्त करती थी। तो इस तरह से इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, अंग्रेजों की बिहार के साथ व्यापार की मुख्य आयात सामग्री क्या थी? तो दोस्तों ये भी सेम प्रश्न है, इसका भी option number D right answer हो जाएगा, यानी ये अनाज, सोरा और अफीम ये तीनों प्राप्त करते थे बिहार से। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देख लेंगे। किस अंग्रेजी यात्री ने बिहार में सत सोलह सौ सत्तर से इकहत्तर में भीषण अकाल की चर्चा की थी। तो दोस्तों यह चर्चा जॉन मार्शल के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट है, अंग्रेज पीटर मुंडी किस मुगल शासक के समय में बिहार में आया था? पीटर मुंडी का आगमन का समय शाहजहाँ का क्रम है दोस्तों। जब शाहजहाँ मुगल शासक थे तब पीटर मुंडी आया था बिहार में। नेक्स्ट है, यूरोपीय कंपनियों द्वारा बिहार में फैक्ट्रियां मुख्यतः थी। तो दोस्तों ये बताना है कि जो भी बिहार में फैक्ट्रियों को स्थापित किया गया था उनका काम क्या था मुख्य रूप से। तो जो इसका काम है वो मेन रूप से यहाँ पे भंडारण भी होता था। इसके अलावा देखें तो व्यापारिक केंद्र भी था और यहाँ प्रशासनिक केंद्र भी था, जबकि ये उत्पादन का केंद्र बिहार में जो भी फैक्ट्रियाँ थी वो नहीं थी। तो इस तरह से यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर डी दिया गया है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग देख लेंगे। अंग्रेजों ने पटना में अपनी फैक्ट्री किस मुगल शासक के शासनकाल में स्थापित की थी? तो दोस्तों ये शाहजहाँ के काल में इन्होंने स्थापित की थी। सबसे पहले इन्होंने 1620 ईस्वी में ट्राई किया यहाँ स्थापित करने की, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। लास्टली उन्हें 1651 में सफलता मिली और उन्होंने 1651 में यहाँ पे फैक्ट्री की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, बिहार के क्षेत्र में सर्वप्रथम आए। तो भारत के क्षेत्र में सबसे सर्वप्रथम आए हुए पोर्चुगीज़ हैं और बिहार में भी यही हैं। ये कब आए थे सबसे पहले इंडिया में? 1498 में। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। अंग्रेज ने 1620 में बिहार में सर्वप्रथम कहाँ अपने व्यापारिक केंद्र स्थापित करने का प्रयास किया था? तो दोस्तों उन्होंने आलमगंज पटना में अपना फैक्ट्री स्थापित करने का प्रयास किया था, लेकिन ये सिर्फ प्रयास था। उन्हें जो वास्तविक सफलता मिली थी वो मिली थी सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में। नेक्स्ट प्रश्न है, अंग्रेजों की सॉरी अंग्रेजों की पटना फैक्ट्री का प्रधान जॉब चार्नॉक कब बनाया गया था? तो दोस्तों जो जॉब चार्नॉक था वो अंग्रेजों की पटना फैक्ट्री का प्रधान बनाया गया था सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में। नेक्स्ट है, बिहार में डच, हॉलैंड या नीदरलैंड की फैक्ट्री की स्थापना कब हुई थी? इनकी फैक्ट्री की स्थापना जो हुई थी वो हुई थी 1632 ईस्वी में। कई जगहों पे मिलता है कि यह 1638 ईस्वी में इनके द्वारा स्थापित की गई थी, लेकिन इम्तियाज अहमद जो कि एक तरह से bpsc का संविधान माना जाता है, यानी कि जो भी एक बहुत ही मेन बुक है ये bpsc के लिए, तो हम लोग 1632 को ही मान के चलेंगे।
यानी कि नीदरलैंड या हॉलैंड या फिर जो डच थे उनकी जो फैक्ट्री थी वो 1632 में स्थापित की गई थी। इसके अलावा अगर हम देखें तो डचों ने अपनी फैक्ट्री जो पटना कॉलेज का उत्तरी इमारत है वहाँ पे स्थापित किया था। नेक्स्ट है, पटना सिटी में डेन लोगों ने अपनी फैक्ट्री कब स्थापित की थी? तो दोस्तों जो डेन थे या डेनिस थे उन्होंने अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी 1774 ईस्वी में। नेक्स्ट है, किस यात्री ने पटना को मुगल साम्राज्य का दूसरा सबसे बड़ा नगर और उत्तरी भारत का सबसे बड़ा केंद्र बताया था, यानी व्यापारिक केंद्र बताया था? तो दोस्तों तैवर्निया जो कि एक फ्रांसीसी यात्री था उसने पटना को मुगल साम्राज्य का दूसरा सबसे बड़ा नगर और उत्तर भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक केंद्र बताया था। नेक्स्ट है, किस यात्री ने मुगल काल में पटना की जनसंख्या को दो लाख बताया था? तो मैनरिक के द्वारा यह बताया गया था दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्तमान में पटना कॉलेज की उत्तरी इमारत डच फैक्ट्री थी। जो वर्तमान में गुलजारबाग स्थित गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस थी वह किसकी फैक्ट्री थी, इसमें बताना है। तो दोस्तों जो यह अंग्रेजों की फैक्ट्री थी, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है आ, दोस्तों यहाँ से नेक्स्ट चैप्टर शुरू होता है। प्रश्न है पहला, प्लासी के युद्ध यानी सत्रह सौ सत्तावन के उपरांत बिहार का उपनवाब कौन बनाया गया था? तो दोस्तों मीरन को बनाया गया था। नेक्स्ट है, बंगाल के किस नवाब ने मुंगेर को अपनी राजधानी बनाई थी? मुंगेर को सबसे पहले मीर कासिम ने अपनी राजधानी बनाई थी। इससे पहले ढाका राजधानी थी बंगाल की। ढाका से ट्रांसफ़र हुई, ढाका से यह राजधानी मुर्शिदाबाद में ट्रांसफ़र हुई, यानी मुर्शिद कुली खान ने बंगाल की राजधानी मुर्शिदाबाद को बनाई और फिर उसके बाद यह मुंगेर में ट्रांसफ़र कर दिया गया, जो कि मीर कासिम के द्वारा किया गया था। अब हम देख लेते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न को। बिहार आने वाला पहला यात्री, अंग्रेजी यात्री कौन था? तो दोस्तों रॉल्फ फिंच था वो पहला यात्री। अगला प्रश्न है, बिहार में ब्रिटिश सत्ता का सर्वप्रथम विरोध किसने किया था? तो अली गौहर थे जिन्होंने सबसे पहले ब्रिटिश सत्ता का विरोध बिहार में किया था। अली गौहर ने कब पटना का घेरा डाला था? इन्होंने 1760 ईस्वी में यह घेरा डाला था। नेक्स्ट प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार एवं उड़ीसा में दीवानी का अधिकार प्रदान किया गया था। तो यह किस समय किया गया था? जब शाह आलम द्वितीय था उसी समय में बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी का अधिकार प्रदान किया गया ईस्ट इंडिया कंपनी को। और यह कब किया गया था? याद रखेंगे 1765 में किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न देख लेंगे।
मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से हटाकर मुंगेर क्यों लाया? तो सबसे बड़ा जो इसका कारण था वो था अंग्रेज़ों के बीच जो अंग्रेज़ों का हस्तक्षेप था वो मुक्त रहे, मतलब उससे मुक्त रहने के लिए यह किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार के लिए एक लगान परिषद यानी रेवेन्यू काउंसिल ऑफ पटना का गठन कब किया गया था? दोस्तों 1770 ईस्वी में इसकी गठन की गई थी, जिसके अध्यक्ष थे जेम्स अलेक्जेंडर। इनका भी नाम याद रखेंगे। प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है कि 1770 में रेवेन्यू काउंसिल ऑफ पटना का गठन किया गया था, जिसके अध्यक्ष थे, तो इसलिए इनका नाम याद रखना भी जरूरी है। अगला प्रश्न है, धीरज नारायण को हटाकर सिताब रॉय को कंपनी द्वारा बिहार का नायब दीवान कब बनाया गया था? इनको सबसे पहले 1767 में बनाया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, पटना के गोलघर का निर्माण क्यों किया गया था? पटना के गोलघर का निर्माण अनाज के भंडारण के लिए किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, पटना में स्थित गोलघर का निर्माण किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? तो दोस्तों यह लॉर्ड कॉर्नवालिस के टाइम में हुआ था। और गोलघर का निर्माण किसने करवाया था? जॉन गैस्टिन ने करवाया था। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में अंग्रेजों द्वारा किए गए प्रशासनिक परिवर्तन के संबंध में क्या सही है? तो सबसे पहला ऑप्शन देखेंगे, बिहार में फौजदारी प्रशासन को 1790 तक अपने नियंत्रण में लिया गया था। अठारह ईस्वी में सारण जिला को दो भागों में बांटा गया, यानी एक सारण और दूसरा चंपारण। और तीसरा है 1875 में तिरहुत को मुजफ्फरपुर और दरभंगा की दो इकाइयों में विभाजित कर दिया गया। तो इस तरह से ये जितने भी स्टेटमेंट यहाँ पे दिए गए हैं वो सारे सही हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देख लेंगे। पटना के पहले अंग्रेज मजिस्ट्रेट कौन थे? पटना के सबसे पहले जो अंग्रेज मजिस्ट्रेट थे वे चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट थे। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में सोने के व्यापार का एकाधिकार अंग्रेजों को किसने प्रदान किया था? दोस्तों अठारहवीं शताब्दी में सोर बिहार का जो सोरा था वो काफ़ी प्रसिद्ध था, तो उस समय में मीर जाफर ने ही इसका एकाधिकार प्रदान किया था अंग्रेजों को। नेक्स्ट है, बिहार के क्षेत्र में सत्रह सौ सत्तावन से अंठावन के मध्य मीर जाफर एवं अंग्रेजों का विरोध आरंभ किया गया था। तो किसने आरंभ किया था इसको? तो इन सभी ने किया था दोस्तों, यानी राजा रामनारायण ने, पहलवान सिंह ने और कामगार खां और सुंदर सिंह, इन सभी ने मिलकर यह विरोध किया था। इनके अलावा अगर हम नाम देखें तो जो भोजपुर के राजा सुंदर सिंह थे, इन्हीं के द्वारा यह किया गया था दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। मीर कासिम ने कहाँ बंदूकों एवं तोपों का कारखाना स्थापित किया था? मीर कासिम ने मुंगेर में इसकी स्थापना की थी दोस्तों, तो याद रखेंगे option number D right answer होगा। बक्सर का युद्ध कब हुआ था? एग्जैक्ट डेट पूछा जा रहा है इसमें, तो यह 22 अक्टूबर 1764 को हुआ था। हमें डेट अब एग्जैक्ट याद रखना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि जैसे 67th bpsc का प्रीलिम्स हुआ था उसमें कई प्रश्न एग्जैक्ट डेट से भी पूछ लिए गए थे, मेनली करंट, तो इसलिए हम लोग को डेट्स याद रखना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है, बक्सर बिहार के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व तो किसके द्वारा किया गया था? तो दोस्तों जो बक्सर में बिहार का युद्ध हुआ था, सॉरी बिहार में बक्सर का जो युद्ध हुआ था वो उसका नेतृत्व हेक्टर मुनरो के द्वारा किया गया था। और अगर हम बात करें कि बक्सर का यह युद्ध किसके किसके बीच हुआ था, तो मीर कासिम, सुराज शुजाउद्दौला, शाह आलम द्वितीय, इन तीनों ने मिलकर अंग्रेजी सेना के अगेंस्ट में ये किया था दोस्तों। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। बक्सर के युद्ध में किसे विजय प्राप्त हुई थी? इसमें ईस्ट इंडिया कंपनी को विजय प्राप्त हुई थी। चलिए अगला प्रश्न देख लेंगे। 1781 में बिहार के पटना के आसपास के क्षेत्रों में हुए ब्रिटिश विरोधी संघर्ष में भाग लिया था। किसने भाग लिया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इकबाल अली खान और नारायण सिंह, इन दोनों के द्वारा इस विद्रोह में शामिल भाग लिया गया था। और अगर हम बात करें तो इसका दमन किया गया हेस्टिंग्स के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है, पटना नगर पर 24 जून सत्रह को किसने अधिकार किया था? तो एलिस के द्वारा इस पे अधिकार किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देख लेंगे। निम्नलिखित में से किस भारतीय को रॉबर्ट क्लाइव ने बिहार का नायब दीवान नियुक्त किया था? सीतोब रॉय थे, उन्हीं को नायब दीवान नियुक्त किया गया था दोस्तों बिहार का। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। 1763 में पटना स्थित अंग्रेजी फैक्ट्री पर अधिकार किया गया था, तो नवाब मीर कासिम ने इस पे अधिकार किया था। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रिटिश के राजा ने 1765 में एक फरमान द्वारा बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी ईस्ट इंडिया कंपनी को कितने रुपए में दे दी थी?
तो यह छब्बीस लाख रुपए में दी गई थी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, अंग्रेजों को सत्रह सौ पैंसठ में बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी उपलब्ध कराने में महत्वपूर्ण योगदान था। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण योगदान था नवाब मुनीरुद्दौला का। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी प्रदान की थी। यह कब प्रदान की थी? दोस्तों 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को यह प्रदान की गई थी। अगला प्रश्न है 1770 में बिहार में प्रांतीय परिषद की नियुक्ति किसके अध्यक्षता में की गई थी? अभी अभी हमने इसको पढ़ा था दोस्तों, तो जेम्स अलेक्जेंडर की अध्यक्षता में यह की गई थी। अगला प्रश्न है, बिहार में धीरज नारायण सीताब रॉय और सैमुअल मिल्टन का तीन सदस्यीय परिषद कब बनाया गया था? तो यह परिषद सत्रह सौ छियासठ में बनाया गया था। अगला प्रश्न है, सत्रह सौ इकसठ में बिहार का उप प्रांतपति किसे बनाया गया था? यह राजबल्लभ को बनाया गया था। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, 1767 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने राजा रामनारायण को हटाकर किसे बिहार का नायब दीवान बनाया था? तो दोस्तों सीताब रॉय जो थे उन्हीं को यह बनाया गया था। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। नेक्स्ट है, बिहार में कब लगान परिषद का गठन किया गया, जिसे रेवेन्यू काउंसिल ऑफ पटना के नाम से भी जाना जाता है? इसे 1770 में किया गया और इसके अध्यक्ष जेम्स अलेक्जेंडर थे। अगला प्रश्न है, बिहार में अकाल के जांच हेतु राजस्व कर्मियों का पता लगाने तथा नया बंदोबस्त के लिए कंपनी ने किसे बिहार भेजा था? जॉन सोर ने, जॉन सोर को भेजा था। तो इस तरह से option number C right answer होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मतलब अगला चैप्टर देख लेंगे हम लोग। तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह यहाँ से शुरू होता है दोस्तों, इसको भी हम लोग आज ही डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, अविभाजित बिहार यानी झारखंड सहित में पहली बार रोहिणी में स्थित बत्तीसवीं रेजिमेंट सेना टुकड़ी ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह किया था। इस रेजिमेंट की टुकड़ी का मुख्यालय रोहिणी देवघर से हटाकर कहाँ लाया गया था? तो अंग्रेजों ने इस रेजिमेंट का जो मुख्यालय था वो रोहिणी से हटाकर भागलपुर कर दिया था। अगला प्रश्न है, कहाँ के पुलिस जमादार हसन अली खां को सन अठारह सौ सत्तावन में फांसी दी गई थी? दोस्तों तिरहुत से ये संबंधित है। अगला प्रश्न है, बिहार के किस ब्रिटिश अधिकारी का यह कथन है डैश शाहाबाद में आंदोलन ने राष्ट्रीय विप्लव की समाप्त गरिमा प्राप्त कर ली थी? तो यह कथन है ई ए सैमुअल्स का। नेक्स्ट है, बिहार के पटना में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान पुलिस दल के गठन में अंग्रेजों ने किस जाति को शामिल करने से मना कर दिया था?
तो इसमें जो मना किया गया था इनके द्वारा, वो राजपूतों को मना किया गया था। इसमें मेनली राजपूत, ब्राह्मण और मुसलमानों को भर्ती करने की मनाही थी। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कौन मारा गया था पटना में? तो डॉक्टर आर लॉयल जो थे वो मारे गए थे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में। नेक्स्ट है, बिहार में ईस्ट इंडिया कंपनी सरकार ने पटना, बिहार एवं शाहबाद जिलों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कब मार्शल लॉ को लागू किया था? तो मार्शल लॉ को लागू किया गया था तीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। Option number B right answer हो जाएगा। बिहार के दानापुर, पटना के सैन्य टुकड़ियों ने विद्रोह किया था। कब किया था दोस्तों? 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को बिहार के दानापुर के सैन्य टुकड़ियों ने विद्रोह किया और वहाँ से ये डायरेक्ट कहाँ पहुँचे? आरा पहुँच गए और इन्होंने चूज़ किया जगदीशपुर के जो जमींदार थे कुंवर सिंह, उन्हें अपना नेता बनाया। नेक्स्ट प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय कुंवर सिंह की उम्र क्या थी? इनकी उम्र लगभग पचहत्तर वर्ष थी दोस्तों। अगर हम बात करें तो इन्हें बिहार का सिंह भी माना जाता है और इनके लिए काफ़ी सारी आ, मतलब लोकाक्तियाँ हो हो जाए या फिर बहुत सारे वर्ड बोले गए थे जिसमें अठारह सौ सत्तावन के समय में जो युद्ध हो रहा था, सॉरी विद्रोह हुआ था, उसमें सबसे अधिक उम्र के कुंवर सिंह ही थे दोस्तों। फिर भी इन्होंने बहुत ही कुशलतापूर्वक इस मोर्चे को संभाला था। अगला प्रश्न है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कुंवर सिंह के अनुयायी कौन थे? तो इनके अनुयायी लगभग सभी थे। अमर सिंह इनके भाई थे, रतभंजन सिंह, जय श्री कृष्ण सिंह। इनके अलावा अगर हम इनके अनुयायियों का नाम देखें तो निशान सिंह, हरि किशन सिंह, शाहबाद के चार जमींदार नरह सिंह, जोहन सिंह, तो ये सभी नाम भी इसमें शामिल है। इसके अलावा डुमराव के राजा भी कुंवर सिंह के नैतिक दबाव में आ गए थे। अगला प्रश्न है, किसने कहा कुंवर सिंह ने अपने को आरा क्षेत्र का शासक घोषित कर दिया है? तो यह सैमुअल के द्वारा कहा गया था दोस्तों कि कुंवर सिंह ने आरा क्षेत्र का शासक घोषित कर लिया है स्वयं को। जब 25 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को एक पत्र लिखा गया सैमुअल के द्वारा, तो उसने बंगाल सरकार को यह कहा था उस पत्र में। अगला प्रश्न है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान किसने गया एवं सासाराम के बीच संचार व्यवस्था को समाप्त कर दिया था? कुंवर सिंह के भाई अमर सिंह थे, उन्हीं के द्वारा यह व्यवस्था को ठप किया गया था। जब कुंवर सिंह की मृत्यु हो जाती है 26 अप्रैल को 1858, 58 में, सॉरी, तो उसी उसके बाद से कुंवर सिंह ने ही इस जो विद्रोह था उसका मोर्चा संभाला था। लेकिन कुछ दिनों बाद इनको भी अंग्रेज़ों के द्वारा पकड़ा जाता है, कैद कर लिया जाता है और इनकी मृत्यु हो जाती है।
अगला प्रश्न है, किसने कुंवर सिंह की सेना को पूरी तरह से पराजित किया था? कुंवर सिंह की सेना को पूरी तरह से पराजित करने वाला बिनसेट आयर था। नेक्स्ट है, बिहार में कंपनी सरकार के विरुद्ध विद्रोह करने वाले नाना सिंह मुख्यतः कहाँ के जमींदार थे? तो यह नवादा के थे दोस्तों, याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में अठारह के विद्रोह के दौरान कहाँ बत्तीसवीं एनआई के दो कंपनी और पांचवी इनरेगुलर कंपनी ने विद्रोह किया था? तो भागलपुर में यह विद्रोह हुआ था। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में अठारह के विद्रोह के दौरान किस विद्रोहियों के पक्ष में काम करने का संदेह अंग्रेजों ने जताया था? किस पर विद्रोहियों के पक्ष में काम करने का संदेह अंग्रेजों ने जताया था? तो दरभंगा महाराज पर यह संदेह जताया गया था दोस्तों। नेक्स्ट है, बिहार के शाहबाद जिले में अठारह के विद्रोह के दौरान कहाँ के राजा ने अंग्रेजों की सहायता करने का वचन दिया था? डुमराव के राजा ने यह वचन दिया था कि वह अंग्रेजों की सहायता करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, अठारह के विद्रोह के विद्रोही और डकैती के आरोप में गुड़ी झा संबंधित है, मतलब गुड़ी झा कहाँ से संबंधित है? यह भागलपुर से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न है, अठारह के क्रांति के दौरान बिहार से क्रांतिकारियों के नेता कौन थे? तो इसमें बिहार से जो क्रांतिकारियों के नेता थे वे थे नामदार खां। नेक्स्ट प्रश्न है, जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था? ये तो हम सभी को पता है कि कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, अली करीम, लुप्पू अली खां और मीर अली रंगरेज कहाँ के अठारह के विद्रोह के नेता थे? तो दोस्तों यह पटना के थे। और पटना में किसने इस विद्रोह का नेतृत्व किया था? पीर अली, जो कि एक पुस्तक विक्रेता थे, उन्होंने ही किया था दोस्तों। अगला प्रश्न है, बिहार के किस नदी तट का किनारा अठारह के विद्रोहियों का गवाह बना? तो दोस्तों सोन नदी, यही अठारह के विद्रोहियों का गवाह बना था। अगला प्रश्न है, अठारह बिहार में अठारह के विद्रोही नेता सरनाम सिंह कहाँ के थे? तो यह रोहतास से संबंधित थे। अगला प्रश्न है, किसने अठारह के विद्रोह के दौरान राजगीर पर कब्जा कर लिया था? राजगीर पर कब्जा कर, करने वाले में हैदर अली थे। इन्होंने 9 अक्टूबर अठारह को मतलब हैदर अली को अंग्रेजों ने फांसी दे दिया था। कहाँ खुशहाल सिंह के नेतृत्व में अठारह के विद्रोह हुआ था? तो दोस्तों यह विद्रोह हुआ था वजीरगंज, नवादा में। नेक्स्ट है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन में रजवाड़ों का विद्रोह कहाँ हुआ था? नवादा में यह विद्रोह हुआ था। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोहियों ने गया जेल पर कब कब्जा किया था? गया जेल पर कब्जा किया था तीन अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। बिहार के गया, अरवल, नवादा और औरंगाबाद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोही नेता कौन थे? तो जीवधर सिंह थे दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोही विद्रोह के दौरान मेजर ई एम एस होम्स की हत्या कहाँ पर की गई थी? इनकी हत्या चंपारण में की गई थी दोस्तों। महा जो मोतिहारी है उसी के समीप में सुगौली में घुड़सवारों का एक दल था जिन्होंने इनकी हत्या की थी। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो यह नेतृत्व कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। यह कोई प्रश्न बार बार रिपीट किया जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के सर्वाधिक महत्वपूर्ण नेता कौन थे? कुंवर सिंह थे। जगदीशपुर में किसने बंदूक एवं गोला बारूद बनाने की एक कारखाना को स्थापित किया था? कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। जगदीशपुर के राजा कौन थे? जगदीशपुर के राजा कुंवर सिंह थे। Option number D right answer होगा। इसके अलावा देखें तो जगदीशपुर जो है वो शाहबाद जिले में स्थित है और शाहबाद जिले की राजधानी आरा थी। अगला प्रश्न है, जगदीशपुर में अठारह सौ सत्तावन के नेतृत्व में समानांतर सरकार की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो दोस्तों कुंवर सिंह के भाई थे अमर सिंह, इनके द्वारा ही यह समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, जगदीशपुर में अमर सिंह के नेतृत्व में स्थापित सरकार का जो प्रधान था वो कौन था? तो हरिकिशन सिंह थे, यह वीर कुंवर सिंह के अनुयायी थे। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार का कौन सा भाग अप्रभावित रहा था? तो दोस्तों मुंगेर ही वह एक क्षेत्र था जो कि पूरी तरह से अप्रभावित रहा था, मतलब कि इसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी है वो राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कहाँ के लोगों को आभास हुआ मानो देश से सरकार के प्रशासन समाप्त हो चुका है? ऐसा फील किया गया तिरहुत में। नेक्स्ट प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में पंद्रह जुलाई अठारह सौ सत्तावन से बीस जनवरी अठारह सौ अंठावन तक का केंद्र क्या था? जगदीशपुर वह केंद्र था। नेक्स्ट है, अवध के शाह ने कुंवर सिंह को फरमान दिया था जिसका संबंध किससे था? इसका संबंध आजमगढ़ से था। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पहले कुंवर सिंह को किस वर्ष षड्यंत्र में शामिल होने का संदेह किया गया था? तो जो 1845 से 46 का षड्यंत्र था, उसी में कुंवर सिंह को शामिल होने का आ, संदेह किया गया। उस समय जो विलियम टेलर था उन्होंने कुंवर सिंह को मतलब कि धोखे से आ, मतलब कई मुसलमानों को इन्होंने बुलाया था और धोखे से कैद कर लिया था। लेकिन जो कुंवर सिंह थे वे काफ़ी दूरदर्शी थे, मतलब वो बहुत ही दूर की बातों को सोचते थे। तो यही सारी बातों को सोच के वे विलियम टेलर के निमंत्रण पे उनसे मिलने नहीं गए थे। अगला प्रश्न है अठारह सौ सत्तावन पटना में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के नेता कौन थे? पीर अली थे दोस्तों, जो कि एक पुस्तक विक्रेता थे और विद्रोह में वह पराजित हो गए थे। इसके बाद पटना में ही उन्हें फांसी दे दी गई थी। वीर कुंवर सिंह को किस राज्य के राजा ने अपने राज्य में प्रवेश देने से अनुमति अनुमति नहीं दी थी? रीवा के राजा थे दोस्तों, जिन्होंने इन्हें प्रवेश की अनुमति नहीं दी थी। चलिए, ऐसा इन्होंने इसलिए किया था क्योंकि ये अंग्रेज़ों का साथ देते थे और अंग्रेज़ों के लिए काफ़ी निष्ठावान थे। अगला प्रश्न है, कुंवर सिंह ने अपने अंतिम समय में किस अंग्रेज कैप्टन के साथ युद्ध किया था? इन्होंने अपने अंतिम समय में ली ग्रांट के साथ युद्ध किया था। इन्होंने इस युद्ध में कैप्टन ली ग्रांट को पराजित कर दिया था, लेकिन इसके तीन दिन के बाद ही इनकी मृत्यु हो जाती है। कहाँ के शासक ने कुंवर सिंह को पोशाक दी तथा हजारों रुपए तथा आजमगढ़ जिला के लिए फरमान प्रदान किया था? अवध के राजा ने किया था दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है, कुंवर सिंह ने किस युद्ध में नाना साहब का सहयोग किया था? कानपुर की लड़ाई जो थी इसी में इनके द्वारा सहयोग किया गया था। दिसंबर अठारह सौ सत्तावन में यह युद्ध लड़ा गया और कुंवर सिंह तथा नाना साहब को सफलता नहीं मिली थी इस युद्ध में। कुंवर सिंह ने 26 मार्च अठारह सौ अंठावन को किस जिला पर अधिकार स्थापित किया था? दोस्तों, इनके द्वारा आजमगढ़ पे अधिकार स्थापित किया गया था और आजमगढ़ का कर्नल जो था वो था मिलमैन और कुंवर सिंह के बीच में यह युद्ध हुआ और अंग्रेज पराजित हो गए और इस तरह से आजमगढ़ पर कुंवर सिंह ने अधिकार स्थापित कर लिया। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के दौरान किन जिलों के जमींदारों ने कंपनी की सहायता की थी? तो कंपनी की सहायता करने वाले में हथुआ, पंडौल और बेतिया इन सभी के जमींदार शामिल थे। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रारंभ होने के समय पटना का आयुक्त कौन था, कमिश्नर कौन था? तो यह था विलियम टेलर। नेक्स्ट प्रश्न है, पटना में कब अठारह सौ सत्तावन का व्यापक विद्रोह हुआ था? अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था वो तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन को हुआ था पटना में।
यहाँ पर एक वाक्य दिया हुआ है जिसके बारे में हमें बताना है। मैं नगर को ध्वस्त कर रहा हूँ एवं महल तथा मुख्य भवनों को उड़ा देने की तैयारी कर रहा हूँ। आज मैंने कुंवर सिंह द्वारा हाल ही में बड़ी धनराशि खर्च करके बनवाए गए मंदिर को अंशतः तोड़वा दिया है। यह कथन किसका था? दोस्तों, यह विंसेंट आयर के द्वारा कहा गया था। नेक्स्ट है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कुछ जिलों के सैनिकों को हटा लिया गया था, उन जिलों का सही क्रम बताएं। इसका सही क्रम है शाहबाद, पटना, बिहार। यहाँ पे बिहार क्यों दिया गया पता नहीं, लेकिन ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट आंसर बताया जा रहा है। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के दौरान अंग्रेजों के विरुद्ध छापामारी युद्ध किसने लड़ा था? अमर सिंह ने दोस्तों यह युद्ध लड़ा था। यह छोटे भाई थे कुंवर सिंह के। किस पहाड़ियों से अमर सिंह अंग्रेजों की सेना के विरुद्ध छापामारी युद्ध करते रहे थे? कैमूर की पहाड़ियों से यह युद्ध करते रहे थे। नेक्स्ट प्रश्न है, दानापुर के सैनिकों ने कब कंपनी के विरुद्ध विद्रोह किया था? 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को यह किया गया था। किस अंग्रेज अधिकारी ने कुंवर सिंह को मिलने के लिए पटना में आमंत्रण दिया था? तो टेलर के द्वारा यह आमंत्रण दिया गया था, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कुंवर सिंह इस आमंत्रण पर पटना नहीं आए थे। नेक्स्ट है, किस क्षेत्र पर अधिकार कर कुंवर सिंह ने अपने आप को उस क्षेत्र का शासक घोषित किया था? आरा पर इन्होंने किया था दोस्तों। नेक्स्ट, बिहार में अठारह सौ सत्तावन में मोहम्मद हुसैन खां का नेतृत्व किस क्षेत्र में हुआ था? छपरा के क्षेत्र में मोहम्मद हुसैन खां ने इस विद्रोह का नेतृत्व किया था। कुंवर सिंह ने अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन में निम्न में से किससे मिलने का प्रयास किया था? इन्होंने तात्या टोपे से भी मिलने का प्रयास किया था। तो इस तरह से option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता अमर सिंह को गिरफ्तार किसने किया था? इनको महाराजा जंग बहादुर के द्वारा गिरफ्तार किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता अमर सिंह की मृत्यु कब हुई थी? इनकी मृत्यु पेचिश के कारण गोरखपुर जेल अस्पताल में हो गई थी और डेट है 5 फरवरी 1860। अगला प्रश्न देख लेंगे, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया? इसका नेतृत्व कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, कुंवर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किस प्रांत में किया? बिहार में किया था। बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता बाबू कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ था? इनका देहांत 26 अप्रैल 1858 में हो गया था। कुंवर सिंह घायल हो गए थे और इनकी तीन दिनों के बाद मृत्यु हो गई थी, यानी ये 23 अप्रैल को घायल हुए थे। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में बिहार का नेतृत्व करने वाला नेता कौन था? कुंवर सिंह थे वो दोस्तों।
बिहार के किस रियासत के राजा ने स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय भाग लिया था? जगदीशपुर के राजा ने इसमें भाग लिया था, यानी कुंवर सिंह ने भाग लिया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने बिहार के कई नगरों को प्रभावित किया। बिहार के विभिन्न नगरों में विद्रोह के विस्फोट का सही क्रम बताना है। तो यहाँ पे सबसे पहले पटना में होता है, फिर मुजफ्फरपुर में और फिर जगदीशपुर में। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के राजगीर परगना के कौन से स्थानीय नेता ने अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन में स्वयं को राजा घोषित किया था? हैदर अली खान ने किया था घोषित। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार के शेख भिखारी संबंधित हैं। तो यह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से संबंधित है, जिनको अंग्रेजों ने फांसी दे दी थी। अठारह सौ सत्तावन का जन विद्रोह सर्वप्रथम किसके नेतृत्व में हुआ था? तो दोस्तों बिहार में अगर सर्वप्रथम देखा जाए तो यह हुआ था पीर अली के नेतृत्व में। कब शुरू किया था इन्होंने? तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। नेक्स्ट प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का शुरुआत बिहार में कब हुआ था? तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। नेक्स्ट है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह व्यापक रूप से सर्वप्रथम कहाँ पर हुआ था? पटना में ही हुआ था। पटना के अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पीर अली जो नेता थे उन्हें फांसी कब दी गई थी? तो दोस्तों तीन जुलाई को इन्होंने विद्रोह की शुरुआत की और इन्हें सात जुलाई अठारह सौ सत्तावन को पकड़कर फांसी दे दी गई थी बीच चौराहे पे, ताकि इनके जैसा विद्रोह करने का दुस्साहस कोई ना करे। इनके घर को, इनके दुकान को पूरी तरह से अंग्रेजों ने नष्ट भी कर दिया था, ताकि लोगों के बीच में एक डर समा जाए। नेक्स्ट प्रश्न है, पटना के कमिश्नर विलियम टेलर ने किस बहावी नेताओं को अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष के समय कैद कर लिया था? तो इसमें मौलवी अहमदुल्ला, वाइजुल हक और मोहम्मद हुसैन तीनों को कैद कर लिया था। तो इस तरह से option number D right answer हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के संग्राम को दबाने के लिए अंग्रेजों ने बिहार के कई जिले में सैनिक प्रशासन लागू किए थे। यह जिले कौन-कौन से थे? तो दोस्तों इन जिलों का क्रम है सारण, चंपारण, तिरहुत और पटना, यानी तीनों जगह पे सैनिक शासन लागू किया गया था। नेक्स्ट है, हरिकिशन सिंह एवं रंजीत ग्वाला कहाँ के विद्रोही थे? यह शाहबाद के विद्रोही थे। दोनों कुंवर सिंह के ने अनुयायी थे। नेक्स्ट प्रश्न है, कुंवर सिंह जगदीशपुर में कब प्रविष्ट हुए थे? बाईस अप्रैल फिफ्टी एट को यह जगदीशपुर में एंट्री करते हैं और 23 अप्रैल को ये घायल हो जाते हैं और अंततः 26 अप्रैल 1858 को इनकी मृत्यु हो जाती है। तो दोस्तों, आज का यह सेशन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट सेशन में हम लोग इसके बाकी चैप्टर्स को भी डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, आपको हमारा सेशन कैसा लग रहा है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और लाइक और शेयर करते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।